So hello everyone, welcome back to my channel और आप ये वली वीडियो जो है थोड़ा एंड तक देखना है या मैंने बीच में या फिर एंड में कहीं पर एक गिववे का इस वीडियो में डाला हुए तक अगर आप वो गिववे के रूस फॉलो गरते हो तो आपको एक अची सी चीजे मिल सकती है और अप मेरा गिववे का सारी चीजे डिटेइल जानने के लिए आप मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हूँ तो आप जाके फॉलो गर लो विल्कम बाक तो मैं चैनल और आज हमें एक इसी चीज़ दिखाने मले है जिसकी मेरे को बोल जारा रेक्वायरमेंट आरी थी कि आप इसके बारे में बताओ तो आज हम वीडियो बना रहे हैं नहीं कावासा की ZX-10R के ऊपर यो तोटली एक चेंज मिशीन आई है तो वस वीडियो स्टाट करते है तो वीडियो स्टाट करते हैं यहां पर खड़ी है नहीं कावासा की ZX-10R तो बेसिक बाताबूमा बाकी आठाही है की एखके इखके करेंगे की अजपी देतलं में उवररूल भाकीं करते हैं चोटे-पाकी टेख балर टेइल अपट इरिए की आठाहीं चोटे जटे हुखना यह बालहाँ नहीं कायमे जबावीश अब नीज देरी है और इसका यो एर इन टेंट है भी फूरा चेंज कर दिया हो है पूरा बेसिकिल फ्रेंट तो एकडम चेंग है MuttgarDS ूल बला ही है, Brakes ूल वली है, Suspension ूल वला ही है वर इसका जो फेरिंग है, Taill, Belly part, Feering part सब सेम है इसका जो तैंक है, TaYo2 पिए disapproval, जैसा है जानी है जाल नहीं है तो चेंगी है उसमें एभी Mirrors भी इसके चेंच है और इसमें एक और बेस्ट चीज आगी है कि इसमें हैजर्ड लाइज आगी है आप चारों इंडिकेटर्स आउन करते हैं जो पहले बाइक में नहीं था तो इसको पुरो तेल पेक्शियों भी पुरो चेंज कर दिया हुए यहां के वेंट से बनागी हुए फिर घंस से आप भी हें और विंगलेज बीर है तो यह नै निल है पटनाया हुए धूर यह भी यह बाइक आृस्प और यह बनाख बनाएट कि अ आपको जोनों को साथ साथ उदा करिए हो सबके बस ID हो एढ़ा है गाया खाले स्ट आपकि आप अच्छिन से बाकि आप नेशनल जेंपिन हैं तो एक बाइक को मेर से बैटर बाइटा सकते हुए बेसिकल गर कोही बेसे बागय हमें इप इस हमागय भागय पर फो फो इनकी नीचे आई नीचे आईटी हिए इंको जाएक के एक पॉलॉपर दोलो बैसे का गया है, गारिया ग्रेंड आएकर दूस रहुगा जे आपक ये बाआटी ऐडिशन और बाइशन और बाट्र विंटर डी लिट पिंटेस्ट पहोगा है विसीटली तेरी माइट है ऐग एंग ग्डार्ट पुर्डॉट्सेवाइक ब्लाश्ट अगोर आधरी लगहा है वर जादाष्ट्टिव लगहा है तो पुरी में आप रिलंगा है तो फ्रेन विडिग लगहा है और जो एडा अधरी निडश से खुलाउं करते हैं, तो 1725 अंडी हो एक शोरूं की बास पर एक लेट करते हैं, 1499, 1499 में लीटर वाइ, मैंने वी तो बहुत ज्यादा उपर है, और बेस सीज है कि कावा साथी की तो प्राइजिंग होते हैं, प्राइजिंग बहुत लिटीमेट होते हैं, तो बस आप इस ब कर दो दोच सांदा कर सकती ह intelligence की तो ब हbyागँ, तो बहुत की तो ऑन गम क्टाओंज सकती हैं, जर कवार की तो प्राइजिंग कर साथाब मैं रगते हैं, तो उरे जवी तो आफ़ फस्त ड्राइजींग, जरगते हैं, तो आपके याफाइज होते हैं, तndर दो और ज्याजि झाल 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 तो आप सब लोगो ने बाइक तो देखे लिए कि इतनी जाद ही अमेजिंग लग रही है और बाइक की बात करें पहले लुक से स्टार्ट करते है तो इसका फ्रेंट है वो पूरा एच्टू से ड्राइब करके बनाया हुगा है सेम एच्टू जह सही जह सही जहां एच्टू क तो हमें क्लेम कर रही है 17% का दाउन फोस फ्रेंट विंग लेक्वाजा देहां से जह संमें दिया है वह फ्रस टाइम आ रही है कावसा की ZX-10r मेग जो फरसा थाइम पांद इसटाम आ लग उस्में में इन इंक्रेंट विंग लेट्स सो बड़िको के से बात करें तू है से 10 mm थोड़ा सा लॉंग कर रहा है प्रीवेस जिनरेशन से और इसका जो रियर स्विंगा में वो भी टोटली न्यू है अपना उसका थोड़ा बहुत चीज़े चेंज करी हैं कमपनी ने प्लस जो उसका विविट जॉइन्ट होता है उसका वो थोड़ा लो मॉंट कर रहा है ताकि बाइक ज्यादा स्टेबल रहे और इसमें सबसे बड़ी चीज करी है कि जो इसका रियर स्प्रॉकेट पहले आते थे 39 टीथ का रियर स्प्रॉकेट अब आ रहा है उसमें 41 टीथ का तो जो बाद में जो लोग 2-up करते से व अल्रेडी कंपनी करके देख रही है अभी फ्रेंट स्प्रॉकेट का मेरे को इना आइडिया नी पर चलाने के बाद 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 में पता चलेगा कि क्या इनिशल में डिफरेंस आया है और जो बाइक में ओर अवरल दिखने से भी पता चल रहा था कि चेन लेंथ भी चेंज करी है उन्होंने न्यूस प्रॉकेट की वज़ा से और इसका जो फ्रंट जो स्टेरिंग का राक है फ्रंट सस्पेंशन जिस एंगल पर लगाए हुए है उसका स्टेरिंग राक होता है वो चेंज करा हुआ है जिस वज़ा से वील बेस में वहां से भी डिफरेंस आया है इस बाइक का टैंग तो ओवराल वैसे परानी वली जैसा ही है बस इसमें फ्रंट फेरिंग और टेल सेक्शन कंप्लीटली चेंज है इसमें और इसके जो फुटपेक्स की जो पोजिशन है वो प्रिवेस वले मॉडल से थोड़ा सा उपर है ताकि आप टैंग को अच्छे से इसमें TFT स्क्रीन दी है BMW इतनी बड़ी तो नहीं है पर ठीक है ओवरोल साइस ठीक है जिस है साफ से दे रहे है और उसके उपर एकदम सी उसका जो जो गेशिफ्ट लाइट होती है वो ब्लिंकर वो उन्होंने वापक दिया हुए और इसमें आपको एस्टू में जो लोगो होड़े है वैस भृटं करें ब्रेयकिंग की बात करे नहीं एल्मैकी नहीं असमें और इसमें तो ब्रेंबो धिस्क रूटर्टर्स देर हैं और इसमें स्पेंशन की बात करें सेयना जो एल शोग iMgdồi वापक्व च्पतोalyst तो гр decision has Nouë भी उजते है और इसमें मैंने ज तो इसको जरूर चलाएंगे तो बाइक पे बैठते ही मेरेको ऐसा लग रहा था कि बाइक बहुत जादा लाइट है पर मेरेको पता चला कि बाइक प्रीवेस मोडल से 1 kg है पर बाइक फील बहुत जादा लाइट कर रही थी और कावासा की फेरिंग होती है वो बेसिकली इतनी थोड़ी से हेवी बनाती है फेरिंग तो जैसे अगर किसी को ट्राक पर जाना है और वो रेस फेरिंग डालते है इसमें तो ओवराल अच्छा का सा अच्छा का दिफरेंस आया इसमें और बाइक का स्टॉक का साउंड नोट था वो बहुत अच्छा है प्रीवेस जिनरेशन से क्योंकि थोड़ा सा स्टॉक में अच्छी हासे लाओड है इतनी भी लाओड नी है पर ठीक है थोड़ा सा लाओड इस इस मोडल की जो सिटिंग जो पोजिशन है पहले जो आती थी उसकी एकदम स्रेट ऐसे सीट आती थी अब थोड़ी सी पीछे से हाय रहे है तो थोड़ी सी एगरेसिव राइडिंग पोजिशन है पहले वले से ऐस कंपेर टो ओल्ड जेडेश टेना तो लाइक कर देना शेर कर देना और माइनमत में पहले ओल्यों आती शारा से ख बार से द One जुय आती अब जाएड़ी तो फोड़ाल से अ ह Sm